Hello everyone, आज हम लोग समझेंगे Transfer of Property Act 1882 के अंदर section 60 से related एक question के बारे में इस section 60 के उपर हम already वीडियो बना चुके हैं जो deal करता है right of mortgagers to redeem यानि right of redemption के उपर deal करता है mortgager के अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो मैं इस वीडियो के description में उसका link डाल दूगा section 60 का, बहुत important section है ये, इससे कई बार question पूछे जा चुके है अब लेकिन हमने section 60 तो cover कर दिया था, अब लेकिन exam में किस तरीके से question पूछा जाता है आज हम उसके उपर बात करेंगे और उसका जवाब देंगे कि उसको किस तरीके से लिखना है जैसे section 60 के बारे में तो ये पूछ लेता है कि mortgager के right to redeem के बारे में लिखने के लिए इतना तो लिख देता है, जैसे एक बार हम लोग फिर से recall कर लेते हैं, right of redemption को समझ लेते हैं थोड़ा सा ब्रीफ में, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि mortgage के अंदर क्या होता है, बंधक के अंदर क्या होता है एक व्यक्ति अपनी अचल संपत्ती किसी दूसरे के पास बंधक के तौर पे देता है और बदले में उससे कुछ उधार पैसा लेता है कि जब मैं तुम्हें अपना उधार पैसा जो है ये लौटा दूँगा जो मेरी चीज मैंने तुम्हें बंधक पे दी है अचल संपत्ती ये तुम मुझे वापिस कर दोगे जैसे for example अगर मैं आप से कुछ पैसा उधार ले रहा हूं और बदले में अपनी कोई अचल संपत्ती आपके पास बंधक के तौर पे रख रहा हूं तो ये होता है mortgage जिसमें मैं mortgager हो जाऊंगा और आप mortgagy हो जाएंगे अब section 60 जिस चीज को पर deal करता है ये deal करता right of mortgager to redeem मतलब धारा साड जो है ये हमें as a mortgager एक अध्राइट देती है एक ऐसा अधिकार देती है कि ये एक inherent right है मतलब कि कभी भी जो हम लोगों ने समझोता किया है उसका time due होने पे अगर मैं पैसा आपको देता हूं या पैसे के लिए offer करता हूं तो आप कभी मुझे मना नहीं कर सकते हैं मेरी property मुझे वापिस करने के लिए आपको भले कितनी property पसंद आ जाए या हम लोग कोई भी इस तरीके की उस contract के अंदर उस mortgage deed के अंदर ऐसी समझोता नहीं कर सकते हैं जो मेरे इस अधिकार को मुझसे छीन ले यानि कि अगर मैं पैसा देना चाहे रहा हूँ आपको तो मुझे कोई भी ताकत रोक नहीं सकती है अपनी संपत्ती आप से वापिस लेने को इसी को गोलते है right of mortgages to redeem तो अब exam में question किस तरीके से पूछता है exam में question पहले तो ये पूछ लेगा कि right of redemption क्या होता है contract करके क्या इस right को जो mortgages की right है क्या इसको खतम कर सकते हैं destroy कर सकते हैं curtail कर सकते हैं question ये पूछता है कि क्या वो लोग अगर कोई contract करते हैं किसी तरीके की समझोधा कर लेते हैं क्या इस तरीके की जो अधिकार है ये जो right है right of redemption का mortgages का क्या इसको destroy किया जा सकता है खतम किया जा सकता है यह question पूछा जा चुका है हम अलड़ी इसके उपर वीडियो बना चुके हैं कि 10 वो important question TPA के कौन से हैं तो उसमें हमने इस question के उपर बात करी हुई है तो क्या उसका इस अधिकार को छीना जा सकता है तो इसके लिए दो बहुत important case है एक है Biggs vs. Hodinaut का case Biggs vs. Hodinaut का एक case है अदूसरा है Stanley vs. Wild का एक है 1898 का अदूसरा है 1899 का यहनि Biggs vs. Hodinaut जो है 1898 का है उसके बात Stanley vs. Wild जो है यह 1899 का है इन दोनों ही cases में यह held हुआ था कि किसी भी तरीके का clause डाल के या provision डाल के या contract के अंदर कुछी भी तरीके की बात डाल के आप mortgager का जो अधिकार है right of redemption का जो उसकी शक्ती है उसका अधिकार है वो छी नहीं सकते है Stanley vs. Wild के case में 1899 कोर्ट ने यह कहा कि mortgage जो होता है एक तरीके का बंदग होता है तो अब इसके अंदर जो mortgager होता है यानि कि मैं मेरे पास ये inherent right है ये अधिकार है कि मैं आपको पैसा दे के या पैसा tender करके ओफर करके आप से अपनी चीज रिडीम कर लूँ अपनी चीज वापिस ले लूँ लेकिन अगर हम लोगों ने अपने समझोता आप कोई भी तरीके का कॉंट्राट करके यानि मौर्गेजर मौर्गेजी किसी भी तरीके का कॉंट्राट करके मौर्गेजर के इस अधिकार को नहीं चीन सकते हैं अब जब आप एक चीज गौर करेंगे जब section 60 शुरू होता है right of redemption का ये section कैसे शुरू होता है at any time after the principal money has become due आप section 60 जब पढ़ेंगे TPA का तो ये ऐसे ही शुरू हो रहा है at any time after the principal money has become due लेकिन जब आप section 67 पढ़ेंगे right to foreclosure यानि जो right mortgage का है उसके अंदर क्या शुरू हो रहा है in the absence of the contract to the contrary कितना important point है ये इन दोनो section के अंदर section 60 कैसे शुरू हो रहा है at any time after the principal money has become due यानि इसके अंदर ये बात नहीं लिखी गई at the absence in the absence of any contract to the contrary यानि आप कौनो contract कर लें उस पे कोई फरक नहीं पड़ेगा जो right of redemption का right है mortgager का वो आप छीन सकते ही नहीं है तो इसलिए इस section के शुरूआत में ऐसा कुछ नहीं लिखा in the absence of the contract to the contrary सीधे तोर पे लिखा हुआ at any time after the principal money has become due लेकिन section 67 पढ़ेंगे आप तो उसमें लिखा हुआ है in absence of the contract to the contrary यानि अगर वहाँ पे contract हो जाएगा तो उसका प्रभाव पढ़ जाएगा mortgage के right पे लेकिन यहाँ पे as you कोई बात ही नहीं करी गई क्यों नहीं करी गई क्योंकि अगर आप contract कर भी लेंगे तो भी mortgager के right of redemption पे कोई प्रभाव नहीं पढ़ेगा इसलिए section सीधे तोर से शुरू हो रहा है at any time after the principal money has become due इस तरीके से शुरू हो रहा है तो यह हम लोगों का section 67 से जोड़ा हुआ एक question था क्योंकि यह question पूछ लेता है क्योंकि हमने बताया ना कि इतना easy question नहीं पूछता है question पूछता है इस तरीके से ताकि वो यह चेक करें कि आपने क्या इसको deeply पढ़ा है इसके गहरान में जाके पढ़ा है तो question इस तरीके से फ्रेम होता हुआ right of redemption के बारे में तो आपसे पूछे ही गई पूछेगा उसका साथ पूछेगा क्या contract करके इसको कथम किया जा सकता है